Bharat Jodo Yatra 7 सितंबर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू हुई थी। अब तक यात्रा 2800 किलोमीटर का सफर तय करते हुए 9 राज्यों को कवर कर चुकी है। 3 जनवरी से फिर यात्रा शुरू होगी। यात्रा के दौरान Rahul Gandhi लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बात रख चुके हैं। आज नौवीं बार दिल्ली में राहुल ने मीडिया से बात की, जहां उनसे देश के प्रधानमंत्री बनने का सवाल किया गया। तो क्या कहा राहुल ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Bharat Jodo Yatra शुरू होने के दो दिन बाद यानी 9 सितंबर को राहुल ने कहा था कि देश में बीजेपी और RSS ने जमकर नफरत फैलाई है, इसी के खिलाफ ये यात्रा है। उस वक्त एक पत्रकार ने सवाल पूछा कि क्या इस यात्रा से कांग्रेस को फायदा होगा, तो राहुल ने मजाकिया अंदाज में बोला था कि वैसे ये बीजेपी की नफरत के खिलाफ है, अगर फिर भी कांग्रेस को फायदा होता है तो ये अच्छी बात है। Rahul Gandhi ने आज Bharat Jodo Yatra पर नौवीं प्रेस कॉन्फ्रेंस की। दिल्ली में कांग्रेस मुख्यालय में राहुल ने एक बार फिर केंद्र सरकार, बीजेपी और RSS पर हमला किया। राहुल ने कहा कि मैं RSS और बीजेपी के लोगों को धन्यवाद देता हूं, वो जितना मुझ पर हमला करते हैं मैं उतना बेहतर होता जा रहा हूं। Rahul Gandhi ने यात्रा को अभी विराम दिया है। 3 जनवरी से यात्रा फिर शुरू होगी और उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब होते हुए जम्मू कश्मीर में खत्म होगी। आज Rahul Gandhi ने मीडिया के कई सवालों का जवाब दिया, जहां वो आत्मविश्वास से लबरेज नजर आ रहे थे। एक गंभीर नेता की तरह राहुल ने हर सवाल का जवाब सधे हुए शब्दों में दिया। इसी दौरान Rahul Gandhi से PM बनने को लेकर सवाल किया गया, जिस पर राहुल ने कहा कि ये भटकाने वाली बात है, इसमें मीडिया को रुचि है। आप PM होते तो पांच बड़े कदम क्या उठाते के सवाल पर राहुल ने PM वाली बात काटते हुए शिक्षा, रोजगार, उत्पादन, विदेश नीति को लेकर अपना दृष्टिकोण बताया। उन्होंने कहा कि कुछ नहीं हो सकता अगर देश के लोग एक दूसरे से नफरत करें, मोहब्बत की नींव जरूरी है। db live ki report.